हेलो दोस्तों आई होप आप सबी अच्छे हैं देखें आज के इस लेक्चर में हम क्या करने वाले हैं आज के इस लेक्चर में हम अप्रेल 2024 में जो भी RBI सर्कुलर सीशू हुआ है उन सब को पढ़ने वाले हैं अब सबसे पहली बात तो अगर आप RBI के वेबसाइट पे है उन माशटर सरकुलर में क्या गया गया है जैसे कि मालिचे एक सर्कुलर है लीड बैंक hmm को ले करके तो निए बैंकous को ले करके समझमें आ रहा है तो इसीलिए उन सब rbs circular को उन सब मास्टर circular को हम नहीं पढ़ने वाले हैं हम वैसे circular को पढ़ेंगे जहाँ पे किसी नए decision के बार में बात हो रहा है किसी नए development के बार में बात पूछा जाता है और अगर स्टैटिक पॉइंट से कुछन पूछा भी जा रहा है तो वह भी न्यू डिसीजन से ही रिलेटेड रहता है ठीक है तो यहां पर हम उन सब सर्कुलर को पढ़ने वाले हैं जिसमें की कुछ न्यू डिसीजन के बारे में बात हो रहा है अप्रील 2024 का ठीक है तो चलिए सुरू करते हैं अगर आपको इस पर्टीकुलर लेक्चर का पीडियेफ चाहिए होगा तो आपको आसानी से मिल जाएगा टेलीक्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है वहां से जाकर कि आप इस लेक्चर का और आने वाला जित बेस्ट एक अर्बन कोपरेटिव बैंक है जिसका नाम है कपोल कोपरेटिव बैंक लिमिटेट इसको बाहर कर दिया है तो कपोल कोपरेटिव बैंक लिमिटेट जो की मुंबई बेस्ट एक अर्बन कोपरेटिव बैंक है इसको आर्बिया ने आर्बिया एक 1934 के second schedule से बाहर सब्सक्राइब करता है तो इन सब क्राइटेरिया के ऊपर जो भी बैंक खरा उतरता है उसको ही RBI इस सकेडूल में सामिल करता है जिसको इस सकेडूल के अंदर नहीं रखा जाता है वो नॉन सकेडूल बैंक कहलाने लगता है और आपको पता होना चाहिए कि हर सकेडूल बैंक को मेली दो तरह का फिसलिटी प्रोवाइड किया जाता है सबसे पहले तो वो इलिजबल होता है RBI से बैंक रेट के उपर डेट या फिर लोन लेने के लिए देखें एक तो आपका होता है रेपो रेट तो जब कोई बैंक कोई भी कमर्शल बैंक है वो RBI से रेपो रेट के उपर लोन ले रहा है तो बदले में उस बैंक को RBI को कोलेटरल के तोर पे government securities देना पड़ता है राइट लेकिन जब कोई बैंक RBI से बैंक रेट के उपर लोन ले रहा है तो उस case में उसको RBI को किसी भी प्रकार का कोलेटरल नहीं देना पड़ता है तो कोई भी bank अगर RBI से bank rate के उपर loan ले रहा है तो वो collateral free होता है तो जितना भी schedule bank है वो eligible होता है RBI से bank rate के उपर loan लेने के लिए इसके बाद जितना भी आप schedule bank देख रहे हैं वो clearing house का member होता है कोई bank है उसको schedule bank का दरजा दे दिया गया तो वो automatically clearing house का member बन जाता है अब इस context में अगर हम बात करें कि clearing house होता क्या है दो कि clearing house और कुछ भी नहीं एक ऐसा entity होता है जो कि bankों के बीच में transactions होता है उसको यह clear और settle करने का काम करता है जैसे कि माल लीजे कोई एक bank का वैक्ति है उसने किसी दूसरे bank के वैक्ति को पैसा transfer किया या फिर चेक दिया तो इस case में इन दोनों bank के बीच में जो clearance और settlement होगा वो कौन करता है यह clearing house करता है तो जो भी schedule bank है वो automatically clearing house का उसके पास membership आ जाता है और अगर कोई ऐसा bank है जिसके पास clearing house का membership नहीं है तो फिर उसको ऐसे bank के उपर निर्भर होना पड़ता है clearing और settlement के लिए जो की clearing house का member है तो यहां पर mainly दो principal facilities provide किया जाता है हर schedule bank को तो यह याद दखेगा circular में क्या बोला जा रहा था कि मुंबई महराष्ट based एक bank है urban cooperative bank जिसका नाम है कपोल cooperative bank limited तो इसको RBI ने RBI Act 1934 के second schedule से बाहर कर दिया है और यहां पर applicability आप देख सकते हैं all commercial and cooperative banks मतलब कि इसके बारे में जो भी commercial और cooperative banks है उसको बताए गया है नो देखे यहां पर RBI ने यह decision अचानक से नहीं लिया है पिछले साल Reserve Bank of India ने कपोल cooperative bank के license को cancel कर दिया था यह बहुत सारे जो provisions है उसको नहीं मान रहा था साथी में इसके पास adequate capital नहीं था earning prospect नहीं था ऐसा लग नहीं रहा था कि अगर यह bank आगे चल करके काम करेगा तो यह profit earn करेगा तो इन सब चीजों को देखते वे RBI ने इसके license को cancel कर दिया था और उसी के accordingly यहाँ पर क्या गया गया है क्योंकि अब इसके license को cancel कर दिया गया है तो इसलिए RBI ने RBI Act 1934 के second schedule के list से इस bank को बाहर भी कर दिया है ठीक है कपोल cooperative bank limited ठीक है चलिए आगे बढ़ते हो और दूसरे circular को देखते हैं यहाँ पर हमारे पास जो circular है यह circular 10 April 2024 का है RBI ने क्या क्या यह circular भी पिछले वाला circular से ही related है तो यहाँ पर एक foreign bank है जिसका नाम है Sonali Bank तो Sonali Bank का नाम Reserve Bank of India Act 1934 के second schedule में Sonali Bank Limited से change कर दिया गया है Sonali Bank PLC से ठीक है तो Sonali Bank का नाम RBI Act 1934 के second schedule में Sonali Bank Limited से change करके Sonali Bank PLC कर दिया गया है सबसे पहले तो इस bank के बार में बात करते हैं तो देखे जैसे हमारे देश का सबसे बड़ा public sector bank कौन सा है SBI सेम उसी प्रकार से यह जो Sonali Bank है यह बांगला देश का लारजेस्ट और लीडिंग नैशनलाइस कमर्शिल बैंक है जो की भारत में 1974 से काम कर रहा है यहां का बांगला देश में भी companies act 2020 है तो companies act के अंदर बांगला देश में कुछ amendment हुआ है तो उस amendment के हिसाब से जितना भी public limited company होता है जिसका शेर्स आम लोगों को offer किया जा सकता है आम लोग उसमें ट्रेडिंग कर सकते हैं तो बांगला देश का जो companies act है उसमें amendment किया गया है और उसके हिसाब से जितना भी public limited company है उसको अपने नाम के लाश्ट में या तो public limited company लगाना होगा या तो PLC लगाना होगा और यह वाला जो नियाम है यह बांगला देश के अंदर जो banking companies है उसके उपर भी लागो होता है तो यहां पर उसी के हिसाब से जो सोनाल बैंक limited से क्या कर दिया है सोनाली बैंक PLC कर दिया है यहां पर PLC नाम सोनाली बैंक Limited से सोनाली बैंक PLC कर दिया है ठीक है तो यह नहीं दिया गया है अगर आप लिस्ट देखेंगे जो इसके डूल foreign bank का list है तो उसमें आपको सुनाली bank limited के जगह पे सुनाली bank PLC दिखेगा और इसके बारी में जो भी commercial और cooperative banks है उसको बताए गया है तो यह हो गया हमारा second circular चलिए आगे बढ़ते हैं और तीसरे circular को देखते हैं तो यहाँ पर हमारे पास जो सर्कुलर है यह सर्कुलर 15 अप्रेल 2024 का है कैस रिजर्व रेशियो स्टैचूट्री लिक्विडिटी रेशियो और अनक्लेम डेपॉजिट को लेकर के बैंकों को स्टैचूट्री रिटर्न समिट करना परता था फॉर्म ए फॉर्म यह तीनों रिटर्न अभी तक बैंक एक्स बी आरेल पोर्टल के उपर समिट करता था लेकिन अब क्यूंकि आर्बिया का नेक्स्ट जेनरेशन डेटा वेरहाउस लाँच हो गया है सी आएमस पोर्टल तो अब यह सब जो स्टैचूट्री रिटर्न है वो सी आई एमस पोर्टल के उपर समिट किया जाएगा बैंकों के द्वारा आई नो बहुत सारे लोगों को कुछ भी समझ में नहीं आया होगा डोंट वड़ी इसको मच्छे से समझेंगे लेकिन उससे पहले एक थोड़ा साम बेसिक आइडिया ले ले लेते हैं सी आरार और अनक्लेम डिपॉजिट को के बारे में डूंट वड़ी बहुत ज़़ा डिप में हम नहीं जाएंगे जिनको नहीं पता है उनके लिए पस थोड़ा सम देख लेंगे कि exactly होता क्या है तो अगर हम सी आरार के बार में बात करें कैस रिजर्व रेशियो तो यह क्या होता है बैंक का जो टोटल डिपॉजिट होता है उसका एक परसेंटेज होता है जो की बैंकों को डिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के पास कैस रिजर्व के फॉर में मिंटेन करके रखना होता है ठीक है और बैंक किस पैसे का इस्तिमाल करके नहीं तो लोगों को लोन दे सकता है नहीं तो इस पै इसक डाप करें तो जो क्यास रिजर्व रीशो है वह कितना है 4.5 परसंट तो बैंक का टोटल डिपॉजिट जितना भी होगा उसका 4.5 परसंट बैंक को आजब्या के पास क्यास रिजर्व के तोर पे मेंटेन करके रखना होता है ना लिक्विड असेट कहा है तो लिक्विड एसेट का मतलब ऐसा जिसको क्या बहुत ही आसानी से कैस में ''Convert कर सकते हैं'' तो सबसे पहले पम निक्मीट कैस हो गया लिक्विड कैस तो ही liquid asset इसके बाद gold हो गया जो gold होता है gold आप आसानी से sell कर सकते राई bet हजब जरुद कर सकता है दूसरा जो government securities आसादी से ऊक्या हो गया हो गया है को pair को हमेशा के लिक्विड एसेट इसका एक परसेंटेजler रिक्विड के वर में अपने पास मेंटेन ऑपर करके रखना हम उससे पहले बैंग को के किसे नहीं है हो इन्शौर करना होता है ठीक है और CRR के case में आपetin करना होता है लेकिन SLR के case में बैंकों हो लिक्वीड ऐस अपने पास मेंटेन करके रखना होता है ना कि क्लियर हो गया और है अब अब अगर में बात करें तो यह जो स्टेच्ट्य लिक्विडिटी रेशियो है सबसे इसको याद रखेगा अब देखें CRR के मेंटेनेंस को लेकर के बैंक को रिपोर्ट करना होता है इस टैचुटरी रिटर्न के अंदर तो यहां पर फॉर्म ए रिटर्न है जिसका इस्तमाल करके इसके अरल के मेंटेनस को लेकर केरे अरबे को रिपोर्ट क्या जाता है और वांडेनस को लेकर के आरबेज़ मेंटेनस को रिपोर्ट करना होता है भी जो एक बैंक स decisional ड्लूरल बैंक्स स्मॉल फानिंस बैंक और लोकल एर्यास बैंक कि इसके बाद देखिए एक है फॉर्म-9 तो यह अंक्लेम्ड टेपॉजिट को ले करके है तो फॉर्म-9 के अंदर भी बैंकों को आरगर को रिपोर्ट करना होता है अनक्लेम्ड डेपॉजिट को ले करके किसी भी प्रकार का financial transaction नहीं देखा जा रहा है नहीं तो पैसा विड्रौ किया जा रहा है नहीं तो पैसा deposit किया जा रहा है नहीं तो हर महिने उस particular account से EMI के लिए कुछ पैसा deduct होड़ा है किसी चीज के लिए तो वैसे savings या फिर current accounts में लेकिन मैचौर होने के 10 साल के अंदर तक उसको claim नहीं किया गया है तो वह भी क्या कहलाएगा अनक्लेम डिपोजिट कहलाएगा तो यहां पर बैसिकली अनक्लेम डिपोजिट को लेकर के साल के अंत में बैंकों को रिपोर्ट करना होता है यहां पर तीनों अंधर यहां पर वुपरान अब यहां पर यहां पर दीखे सर कुलुर कि उपर आते हैं आपको अब डेक्सीal आसानी से समझ में आ जाएगा तो 2021 यहां यहे तीनों डिटार लिए ैंड piace और के लिए फार्म 8 एट ही यह ट्रा के लिए फ़ाम 9 ऐंकलेंड डिपाजिट के लिए थे परОड कोड़ीन इक्स दिनीविस questionnaire के ऊपर ad फॉट चाहिए वहलोकल आपको पता होगा चो इस चॉबर्स को हैं इस पाइब और को किया जाता है वो अपना business statement को इस format में present करता है अलग-अलग business report को यह present करता है तो RBI का भी यह जो XBRL site है या फिर portal है यह XBRL based एक electronic filing platform है ठीक है तो अभी तक बैंकों के दोरा form A, form 8 और form 9 यह जो return है यह electronic form में XBRL portal के उपर समिट किया जाता था नाओ यहां पर क्या decision लिया गया है उसको समझे तो अभी यहां पर क्योंकि Reserve Bank of India का next generation data warehouse जिसका नाम है centralized information management system CIMS यह launch हो गया है तो अब यहां पर यह जो तीनों statutory return है यह XBRL portal के उपर समिट नहीं किया जाएगा अब यह तीनों जो return है यह CIMS portal के उपर समि data का next generation data warehouses CIMS यह है क्या तो data warehouse हमको पता है क्या होता है data warehouse क्या होता है यह एक storage facility होता है एक centralized repository होता है जहां पर किसी organization के अंदर अलग-अलग sources से large volume of data को store करके उसको organize करके उसको manage करके रखा जाता है तो RBI का भी यह क्या है data warehouse है और next generation का क्या मतलब होता है कि यह काफी तो क्यूंकि यहां पर Reserve Bank of India का next generation data warehouse centralized information management system CIMS launch हो गया है तो इसी लिए अब यह जो तीनों return है form A CRR के लिए form 8 SLR के लिए form 9 unclaimed deposit के लिए तो यह तीनों return अब XBRL portal के उपर submit नहीं किया जाएगा अब यह तीनों return CIMS portal के उपर submit किया जाएगा ठीक है समझ में आ गया now कब से यह submit किया जाएगा CIMS portal के उपर तो देखें यहां पर जो form A return है वह pod nightly submit किया जाता है यानी कि, 2 सकते में एक और पार से मिट किया जाता है, तो यह 14 Jun 2024 से CIMS portal के उपर ऑपर समिट किया जाएगा, ओकेj जो form 8 return है वो monthly submit किया जाता है monthly basis पे तो form 8 return में 2024 से CIMS portal के उपर submit किया जाएगा और जो form 9 return है जो कि unclaimed deposit के लिए है जैसे कि मैं आपको पहले ही बताया था कि ये साल में एक बार submit किया जाता है साल के अंत में basically submit किया जाता है तो यहां पे जो form 9 return है वो 31 December 2024 से CIMS portal के उपर submit किया जाएगा अब देखे जो भी dates हमने यहां पे देखा यह तो upcoming dates है तो यहां पे जब तक यह date नहीं आता है तब तक form A और form 8 return है form A CRR के लिए और form 8 SLR के लिए तो यह दोनों जो return है ना यह दोनों return XPRL के उपर भी submit किया जाएगा और CIMS portal के उपर भी submit किया जाएगा लेकिन जो date mention है उसके बाद से जो यह return है वो सिर्फ और सिर्फ CIMS portal के उपर ही submit किया जाएगा अभी तक जब तक वो देट नहीं आता है तब तक Form A और Form 8 रिटर्न जो है ये दोनों ही XPRL पोर्टल के उपर भी और CIMS पोर्टल के उपर भी समिट किया जाएगा I hope आपको समझ में आ गया होगा तो चलिए आगे बढ़ते हो दूसरे सर्कुलर को देखते है यहाँ पर हमारे पाद जो सर्कुलर है ये सर्कुलर 15 अपरेल 2024 का है और ये बहुत ही जाता है इंपोर्टन सर्कुलर है यह किस चीज को लेकर के तो overseas market के अंदर जो gold price risk का hazing होता है यानि कि जो international market है international market के अंदर जो gold price risk का hazing होता है उसको लेकर के ये particular circular है तो इस circular को समझने से पहले आपको ये पता होना चाहिए कि ये hazing क्या है, ये gold price risk का hazing क्या है तो इसको पहले हम थोड़े सा समझ लेते हैं उसके बाद हम इस circular के उपर आएंगे सबसे पहले कर आप बात करें हेजिंग के बारे में तो हेजिंग क्या होता है हेजिंग एक ऐसा प्रोसेस होता है जहां पे आप ऐसा action लेते हैं ऐसा कदम उठाते हैं जिससे किसी asset के अंदर जो price movement होता है उससे जो आपको risk हो सकता है loss होने का जो आपको risk हो सकता है उसको आप कम करते हैं तो हेजिंग को आपना insurance policy के तरह समच सकते हैं जैसे कि मालीज़े एक वैक्ति है उसने एक car खरीदा है और अब उसको वो अपने car का insurance करवाना चाता है तो उसने एक insurance policy खरीद लिया अपने कार के लिए अब अगर उसके कार को किसी भी प्रकार का नुकसान होता है आग लग जाता है या फिर चोड़ी हो जाता है एक्सिडेंट हो जाता है तो इस case में जो भी उसको नुकसान हुआ है उसका कुछ percentage कौन बियर करता है insurance company बियर करता ह तो यहां पर स्वैक्ति ने क्या क्या यहां पर इस वैक्ति ने insurance policy बाई करके इसको जो रिस्क था लॉस होने का उसको उसने क्या कर लिया कम कर लिया सेम इसी प्रकार से हीजिंग भी होता है यहां पर अलग अलग financial instrument अवेलिबल रहता है तो उसका इस्तमाल करके किसी asset में ज होगा ओवराल आपको अईडिया होगा कि हैंजिंग क्या होता है यहां पर अगर आप गोल्ड प्राइस रिसक के बादेम के बारे में समझेंगे तो और भी become care ठीक है तнейट प्राइस का हैंजिंग से क्या मतलब है तो यहां पर ऐसे स्टेटीजिश को अपना स traded जो गोल्ड के प्राइज में जो मुवमेंट होता है कभी उपर चल जाता है कभी नीचे चल जाता है इसके वज़ए से जो इन सब को नुक्सान हो सकता है उसको कम किया जाता है तो यहां पर प्राइज इसका है प्राइज यजाता है जो जाता है उसको कहें जौ है तो उसको सारा सबन कर लिया ठीक है तो सारा इन इस्टूमिंट होता है जसका इस्तमाल करके गोल्ड किया जाता है जैसे कि future contract options forward contract और यहां पर एक बात ध्यान रखिएगा कि यह सब जो financial instrument है इसका इस्तमाल सिर्फ gold price risk के लिए नहीं किया जाता है और भी जो commodity है जो oil जो भी commodity है उन सब में भी in financial instrument का इस्तमाल करके उन सब को भी hedge किया जाता है तो एक ही करके यहां पर यह जो तीनो financial instrument है जिसका इस्तमाल करके gold के price में जो movement आता है उससे जो risk रहता उसको कम किया जाता है तो इसको हम समझते है सबसे पहले अगर हम देखे future contract के बारे में तो इसमें क्या होता है यह basically एक ऐसा agreement है जो कि दो parties के बीच में होता है इस agreement के तहर एक specific asset को यह कुछ भी हो सकता है gold हो सकता है oil हो सकता है agriculture product हो सकता है क्यूंकि हम यहां पर gold price risk hedging के बार में बात कर रहे हैं इसलिए यहां पर हम gold को लेते हैं तो future contract basically कैसा agreement होता है दो parties के बीच में जिसके तहर एक specific asset को एक pre-determined price पे एक specified future date पे खरीदा जाता है तो उस future date को किसी specific asset का price कुछ भी हो मार्केट में उससे मतलम नहीं है जो pre-determined price रहता है उसी price पे उस asset को खरीदा जाता है जैसे कि मालीजे गोल्ड प्रोड्यूसर है वह गोल्ड को माइन करके प्रोड्यूस करता है तो यहां पर आने वाली दिन जोल्ड को फ्यूचर में बहुत सारा गोल्ड पर्चेस करना है जोल्री मैनुफेक्चर करने के लिए लेकिन जोल्ड को आने वाले समय में जो गोल्ड का price है वह काफी जादा बढ़ जाएगा तो एक काम तो यह कर सकता है कि अभी गोल्ड को बाई करके और अपने पास रख कर रहा है इसको यह बाई कर सकता है और इसके तहट फिर यह एक स्पेसिफाइड फ्यूचर डेट पे प्री डेटर्माइन प्राइस पे गोल्ड को बाई कर लेगा डजन मैटर के उस समय मार्केट में गोल्ड का प्राइस क्या है तो यहां पे इसको जो गोल्ड प्राइस मे movement के वज़े से नुकसान हो सकता था उसको उसने क्या किया कम कर लिया तो यही है future contract ठीक है इसके बाद देखे एक है options options में क्या होता है तो यह basically cash financial instrument होता है तो कोई भी अगर buyer है जो कि एक buyer है उसने options को खरीदा घीक है कि तो इहां पर उसके पास ही अधिकार आ जाता है कि वह एक specified period के दोड़ान एक veio प्राइस पे किसी specific asset को buy या फिर sell कर सकता है उसके पास यह right आ जाता है अब इसका मतलब यह नहीं है कि वह obligated ही है उसको एक specified period के दौरान एक predetermined price पे जो specific asset है वह buy करना ही करना है यह उसका right है अगर वह चाहे तो उसको buy नहीं भी कर सकता है अब देखिए options ना दो type का होता है एक तो होता है call option और एक होता है put option माल लिजे कि एक व्यक्ति है और उसको ऐसा लग रहा है ना एक investor माल लिजे और उसको ऐसा लग रहा है कि आने वाले दिनों में gold का जो price है वह काफी ज्यादा बढ़ने वाला है तो वह क्या कर लेगा वह call option खरीद लेगा और call option खरीदने के बाद वह एक specified period के दौरान उसके पास यह राइट आ जाएगा कि वह specified period के दौरान प्रीटर्माइन प्राइस पे gold को buy कर सकता है doesn't matter कि उस समय gold का price market में क्या है उसी प्रकार से माली कोई दूसरा investor है उसने gold में निवेस किया हुआ है और उसको ऐसा लग रहा है कि आने वाले दिनों में जो gold का price है वह नीचे चले जाएगा तो इस case में वह क्या कर सकता है वह put option खडीच सकता है put option के तहट उसके पास अधिकार आ जाएगा कि वह एक specified period के दौरान एक predetermined price पे gold को sell कर सकता है तो यहां पे यह होता है option एक इसका दो टाइप होता है एक तो call option होता और put option होता है और ध्यान रखेगा कि option के अंदर जो option का buyer रहता है क्योंकि यह financial instrument है right तो इसको कोई buy करता है hedge करने के लिए commodity को तो option का जो भी पाया रहता है उसके पास यह अधिकार रहता है कि वह उसके पास राइट रहता है कि वह specified period के दौरान एक predetermined price specific asset को buy या फिर sell कर सकता है यह इसके लिए वह obligated नहीं होता है कि उसको उस period के दौरान उस predetermined price पे specific asset को buy करना ही करना होगा या पिर sell करना ही होगा तो यह obligated नहीं रहता है वो यह बस उसका अधिकार रहता है ठीक है यहीं आपर mention भी है कि options are financial instrument that give the buyer the right but not the obligation to buy मतलब की call option और sell put option specific asset at a predetermined price within a specified period इसके बाद देखिए एक financial instrument है forward contract तो यह क्या होता है यह basically customized agreement होता है दो parties के बीच में यानि कि दो parties का जो need होता है जो भी requirement होता है उसके हिसाब से इस agreement को त्यार किया जाता है और इस agreement के तहत एक specified future date पे एक specific price पे किसी asset को buy या फिर sell किया जाता है अब आप बोलेंगे यह तो similar है forward, sorry future contract से जो हमने सबसे पहले देखा था तो यहां पर देखे यह future contract से अलग है किस तरीके से अलग है तो जो future contract है future contract में हमने क्या पढ़ा था future contract में हमने पढ़ा था कि यह दो parties के बीच में एक agreement है जिसके तहत एक future date पे एक predetermined price पे किसी asset को buy या फिर sell किया जाता है तो यह future contract पढ़ाता हमने और forward contract में हमने क्या पढ़ा कि यह customized agreement होता है दो parties के बीच में यानि कि दोनो parties का जो need रहता है जो requirement रहता है उसके हिसाब से इस agreement को तयार गया जाता है जिसके तहत एक specified future date पे एक specified price पे किसी asset को buy या फिर sell किया जाता है तो यहाँ पे आपको दोनों similar लगा होगा लेकिन देखिए difference क्या है तो जो future contract है वो standardized होता है और उसका trading होता है stock exchange के उपर उसको buy किया जा सकता है उसको stock exchange के उपर sell किया जा सकता है और यह सभी के लिए same होता है लेकिन जो forward contract होता है यह privately negotiated होता है यानि कि यह जो दो parties की बी जार किया जाता है तो यह बात याद रखिएगा जो forward contract होता है वो stock exchange पे ट्रेड नहीं रहता है उसका stock exchange पे रेडिंग नहीं कर सकते हैं लेकिन जो future contract रहता है उसको आप stock exchange पे ट्रेड कर सकते हैं तो forward contract अगर हम एक example देखें तो देखें मालीजे कि कोई jewelry manufacturer है और उसको ऐसा लग रहा है कि जो आने वाला फेस्टिबल सीजन है जो अभी वेडिंग साइगा उसके दौरान जो गोल्ड का प्राइस है वो बहुत जादा बढ़ जाएगा तो jewelry manufacturer को ऐसा लग रहा है तो यहां पे यह क्या कर सकता है जिसके तहत माल लीजे कि agreement के तहत के decide हुआ कि आज से तीन महिने के बाद जो jewelry manufacturer है वो एक फिक्स्ट प्राइस पे इस गोल्ड सप्लायर से जो गोल्ड है वो बाइ करेगा तो कुछ इस तरीके से forward contract काम करता है ठीक है यह तीनों इंस्ट्रूमेंट हमने देख लिया क्या क देखा future contract options और forward contract और ध्यान रखिएगा कि जो future contract है और जो options है यह दोनों ऐसा financial instrument है जो की stock exchange पे जिसका trading होता है तो इसको stock exchange पे buy करके sell करके जो hedging है वो किया जा सकता है लेकिन जो forward contract होता है वो stock exchange पे इसका trading नहीं होता है तो इस बात को याद रखिएगा ठीक है अब पर आते हैं I hope अब आपको circular आसानी से समझ में आ जाएगा कि इसमें क्या बूला जा रहा है सबसे पहले से दिखिए December 2022 में RBI ने resident entities को अलाव कर दिया था कि यह international financial services center में जो भी exchanges है जो की international financial services center authority के द्वारा recognize है उसके उपर वो जो financial instrument available है उसका इस्तिमाल करके gold price risk को hedge कर सकता ह सबसे पहले तो यहां पर resident entities का क्या मतलब है तो देकि RBI ने भी इसको बहुत अच्छे से clarify नहीं किया है कि resident entities का क्या मतलब है लेकिन RBI के circular में जो definition दिया गया है उसके हिसाब से resident other than individuals are eligible entities मतलब कि individuals को छोड़ करके जो resident है जो companies है जो corporation है वो सब को यहां पर eligible entities माना गया है और अगर मैं आपको more specifically बताऊं तो जो भी qualified dollar होता है bank होता है वो यहां पर resident entities है और IFSC की बारे में तो आपको पता ही होगा IFSC क्या है हमारे देश के अंदर जो special economic zone है जहां पर companies के लिए businesses के लिए जो rule regulation होता है वो आसान होता है तो special economic zone के अंदर एक specialized designated area है international financial services center इसको यहां पर क् का भड़का साफावर का जो financial entities है वो आता है अपना ब्रांच सेटप करता है सबसीडरी सेटेप करता है और यहां से भारत के लोगों को भी और भारत के बाहर के लोगों को भी financial services प्रोवाइड करता है foreign currency में यह बात याद रखिएगा International Financial Services Center के यहां पे जो financial services लोगों को प्र करिंसी में प्रवाइट किया जाता है ठीक है और हमारे देश के अंदर अभी मात्र एक ही IFSC है International Financial Services Center Gift IFSC जो कि गुजरात के गांधी नगर में है ओके तो यहां पर और IFSC को रेगुलेट कौन करता है तो इसको रेगुलेट करने के लिए एक Unified Authority है जिसका नाम है International Financial Services Center Authority IFSC है तो यहां पर डिसमबर 2020 में RBI ने जो भी रेसिडेंट इंटिटीज है qualified dwellers bank उसको अलाव कर दिया था कि वह IFSC के अंदर जो एक्स्चेंजेस है जिसको की International Financial Services Center Authority के द्वारा रेकोगनाइस किया गया है तो जैसे कि BSC है NSC है तो इन सब का IFSC के अंदर सबसीडरी है वो काम करता है तो IFSC के अंदर जो एक्स्चेंजेस है जिसको क्या IFSC की द्वारा रेकोगनाइस किया गया है तो यहां पर जो Financial Instrument available है इसका इस्तमाल करकि resident entities gold price risk को hedge कर सकता है इसके लिए अलाव कर दिया गया था संबर 2020 में resident entities को ठीक है अब यहां पर क्या फैसला लिया गया है उसको समझे तो यहां पर resident entities को और भी ज्यादा flexibility प्रोवाइट करने के लिए क्या बोला गया है कि अभी तक तो क्या था कि IFSC के अंदर जो exchanges है उसके ऊपर जो derivatives है सिर्फ उसका इस्तमाल करके resident entities gold price risk को hedge कर सकता था लेकिन अब वो IFSC के अंदर जो OTC derivatives है उसका इस्तमाल करके भी gold price risk को hedge कर सकता है इसका मतलब क्या होता है देखिए सबसे पहले तो यहां पर derivatives क्या है तो जो भी हमने financial instrument देखा ना future contract options forward contract के सब क्या है derivatives ही है derivatives ऐसा financial instrument होता है जिसका value किसी दूसरे asset के उपर निर्भड करता है तो जो भी हमने बात क्या future contract options forward contract यह सब क्या है derivatives ही है तो IFSC के अंदर जो exchanges है BSC का जो सबसीडरी है NSC का जो procedure है तो वहां पर जो derivatives है ना जैसे की future contract हो गया options हो गया उन सब का इस्तमाल करके अभी तक resident entities गोल प्रैस इसको hedge कर सकता था लेकिन अब इनको अलाव कर दिया गया है कि यह IFSC के अंदर जो OTC derivatives है मतलब कि over the counter derivatives over the counter में क्या होता है यहां पे दो पार्टी के बीच में directly trading होता है बीच में कोई stock exchange नहीं रहता है तो जो over the counter derivative है जैसे की forward contract forward contract में क्या होता है forward contract में हमने क्या देखा कि यहां पे दो पार्टी के बीच में यह हो रहा था agreement हो रहा था यहां पे सबसे बड़ा फैसला लिया गया है इस तर्कुलर में इस सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है वह यह है आप चाहे तो यहां पे पढ़ सकते हैं देखें क्या लिखा गया है कि इस नाओ बिन डिसाइड़ पर्मिट रसिदेंट इंटिटी इस तो हैज देर एक्सपोजर तो प्राइस रिसक और यूजिंग ओटीस डेरिविटिव जैसे कि ओटीस डेरिविटिव यहां पे क्या हो गया है जो फ्वार्वर्ट कॉंट्राक्ट उसके बार में बात हो रहा इंटरनाशनल फाइनशनल सर्विसेंटर इन एडिशन टू डेरिविटिव ऑन डा एक्सचेंज़ इन दा आइफसी तो इसके ऊपर डेरिविटिव एवेलिबल है लाइक फ्यूचर कॉंट्राक्ट एंड ओप्शन तो उसका इस्तिमाल करके तो अभी तक रसिदेंट इंट और यहां पर देखें जब आएफसी के अंदर ओटीसी डेरिविटिव का इस्तिमाल करके गोल्ड प्राइस रिसको हेज किया जाएगा रसिदेंट इंटिटी इसके द्वारा तो जो भी 2022 का मास्टर डारेक्शन है तो इसके अंदर जो रूल डेगुलेशन है उसको ध्यान में रखते वे यहां पर ओटीसी डेरिविटिव का इस्तिमाल करना है और क्यूंकि यह जो इंस्ट्रक्शन अभी जारी किया गया है तो यह तुरंट एप्लिकेबल हो जाएगा और इस इंस्ट्रक्शन के हिसाब से मास्टर डारेक्शन को लाने के लिए इस मास्टर डारेक्शन को भी अपडेट कर दिया गया है इसके अलावा जो डारेक्शन के बार में हमने बात किया यह फॉरें एक्ष्चेंज मैनेजमेंट टैक नाइटी नाइटी नाइन के सेक्शन 10 सब सेक्शन 4 और सेक्शन 11 सब से के तहर्ट इश्यू क्या गया है अगर हम बात करें तो जो भी ऑथराइजड डीलर कैटिग्री वन बैंक से उन सब के ऊपर यह जो सर्कुलर है यह अपने दूसरे सर्कुलर को पढ़ते हैं कि यहां पर मारे पाइज जो सर्कुलर है यह सर्कुलर 15 अप्रेल 2014 का है लोन्स और अड्वांसस के लिए जो की फैक्ट स्टेट्मेंट होता है के एफएस उसको लेकर यह सर्कुलर है देखिए सबसे पहले तो की स्टेट्मेंट होता क्या है जब आप बैंक में लोन लेने के ले जाते हैं तो आपके और बैंक के बीच में एक एग्रिमेंट होता है एक लोन एग्रिमेंट रहता है जिसको आपको साइन करना होता है उसके बाद बैंक से लोन लेते हैं अब यह जो लोग पढ़के साइन करते हैं आधे से जादा लोग इसको बिना पढ़े ही साइन करते ह क्योंकि इसका जो लेंग्वेज रहता है सबसे पहले तो यह काफी ज्यादा टेकनिकल रहता है तो कोई बहुत अगर एजुकेटेड भी है वह भी इसको पढ़ना एबॉइट करता है और दूसरी बात यह है कि काफी ज्यादा लेंदी रहता है तो यहां पर लोन कि इसके द्वारा बॉडवर को की फैक्ट स्टेटमेंट प्रॉइड किया जाता है यह होता क्या है तो यह बिसीक्ली एक वन पेज रॉक्युमेंट होता है जिसमें साधारन और आसान भासा में जो लोन एग्रिमेंट का की फैक्ट रहता है जो मोस्ट इंपॉर्टन के बार में बताया रहता है तो यह एक वन पेज डॉक्युमेंट रहता है जिसको की बॉडवर को दिया जाता है और इससे बॉडवर को लोन एग्रिमेंट का जो की फैक्ट रहता है जो मोस्ट इंपॉर्टन जानकारी रहता है उसके बारे में पता चल जाता है और उसके ने जो statement on development and regulatory policies को issue किया था तो उसमें RBI ने decide कि की fact statement को लेकर के जो भी instructions है उसको harmonize किया जाएगा तो basically RBI ने की fact statement को लेकर के जो भी instructions है उसको harmonize कर दिया उसको align कर दिया अब जो भी regulated entities है उसके द्वारा key fact statement को लेकर के same set of rules को follow किया जाएगा harmonize instructions का यहीं मतलब होता है ठीक है अब यहां पे कौन कौन सा instructions की बार में बात हुआ है उसके पहले यहां पे देखे कुछ-कुछ हां यह जो harmonize instructions जारी किया गया है तो इससे होगा क्या तो सबसे पहले तो इससे transparency बढ़ेगा और एक जो information asymmetry है देखे regulated entities के दोरा जो अलग-अलग financial product issue किया जाता है तो किसी financial product के बारे में ज्यादा knowledge कि इसके पास होगा जिसके दोरा issue किया जारा जो regulated entity है उसके पास ज्यादा knowledge होगा राइट जो बॉर्टोवर है उसके पास उतना knowledge नहीं रहता है जो customer उसके पास उतना knowledge नहीं रहता है तो यहां पर जो imbalance होता है जो इनफोर्मेशन में इसी को क्या बोला जाता है information asymmetry बोला जाता है तो information asymmetry को यह reduce करेगा जो harmonize instructions है वह और यहां पर बॉर्टोवर को इंपावर करेगा कि एक informed financial decision ले सके इसके इसके अलावादी कि जो भी harmonized instructions के बार में हम बात करने वाले हैं यह जो भी retail और MSME term loan है जो की regulated entities के द्वारा provide किया जाता है उन सब के ऊपर applicable होगा तो जो individuals को loan दिया जाता है whether it is car loan home loan और जो personal loan होता है जो caso part certificate के इन स्क्राइब काई कि इkarang बहुतित है इसको कृछ से बात निशवा पर में बुच्त होता है और सबसे पहले तो आपे की फैक्त का क्या मतलब है इसको डिपाइन कि फैक्त यहां पर जो ऑन जीजा सब नेक्जा होता है स्टेटमेंट्स में क्या होता है लोन Stepason Rock का मतलब है लोन जासे कि इंट्रेस्ट हो गया ब मुझाने ओंक तो यह सब क्लियर हो गया फ्रक्राइक को समझने में उतना दिक्कत नहीं होगा तो loan agreement का key fact वैसा fact होता है जिसका की कुछ legal importance होता है और जो deterministic fact होता है यह basically borrower को basic information providing करता है जिसके आधार पे वो एक informed financial decision ले सके समझ में आ गया इसके बाद यहां पर की fact statement को define क्या गया है तो जाता है simple और easier manner में ताकि बॉर्वर को लोन एग्रिमेंट का जो most important point है वो समझ में आसा कि वो उसको पता रहा है इसके बाद देखे यहां पे annual percentage rate APR को define किया गया है तो APR क्या है यह थोड़ा से important है इसको ध्यान से समझेगा APR क्या है annual percentage rate तो कोई borrower है उसने bank से loan लिया अब उस loan के उपर उसने जो fund borrower किया उसके उपर उसको एक साल में कितना cost bear करना पर रहा है यही क्या होता है annual percentage rate होता है तो इसमें interest rate तो होता ही है interest rate के अलावा भी अगर loan से कोई charges जुरा हुआ है तो वो भी annual percentage rate के अंदर आता है इसको एक example से समझते हैं जैसे कि माल लीजे आपने 10,000 रुपया का bank से loan लिया और उसके उपर आपको bank को 12% per annum के हिसाब से interest देना है और आपको 500 रुपया processing fee भी देना है तो यहां पे आप interest तो किया है 10,000 उसके उपर आपको कितना cost आ रहा है 1700 आपको cost आ रहा है और अगर आप इसको percentage में निकालेंगे तो यह कितना हो जाएगा 17% हो ठीक है तो इस example में हमारा जो APR है annual percentage rate वो कितना है 17% है तो annual percentage rate क्या होता है आपने जो fund borrow किया है उसके उपर आपको एक साल में कित इसके अलावा भी अगर loan से जुरावा कोई charges है तो वो भी इसमें सामिल रहता है इसके बाद देखे यहां पर equated periodic installment EPI को define किया गया है तो यह क्या है तो यह loan का repayment करने का एक तरीका है यह basically equated या fixed amount होता है जिसमें कि principal का पैसा भी सामिल रहता है और interest का पैसा भी सामिल रहत है और यह borrower को एक regular interval पे देना होता है fixed number of search interval यानि कि तीन बार चार बार हर महिने या हर दो महिने पे हर तीन महिने पे हर छे महिने में इस तरीके से borrower को यह देना होता है अब देखे अगर equated periodic installment monthly basis पे हो रहा है यानि कि आपको हर महिने पे equated या fixed amount देना पर रहा है बैंक को जिसमें principal और interest दोनों सामिल है तो यह क्या कहलाता है तब EMI कहलाता है ठीक है equated monthly installment के कहलाता है तो यह यहाँ पे चार term था जिसको की define किया गया है चलिए अब आगे बढ़ते हैं और अब हम यहाँ पे देखते हैं कि जो harmonized instruction चारी किया गया है उसको हम यहाँ पर पढ़त जो बैंक से लून लेना चाहता है उसको वह key fact statement provide करेगा ताकि उसके पास एक informed view हो loan agreement sign करने से पहले इसके बाद जो key fact statement है वह ऐसे language में लिखा होगा ताकि borrower को समझ में आ सके और key fact statement का जो content होगा इसमें जो भी point लिखा रहेगा interest rate के बारे में loan का tenure के बारे में APR के बारे में जो भी लिखा होगा उन सबको समझाना होगा lender को borrower को और फिर एक acknowledgement भी लेना होगा कि borrower को यह सभी चीजे समझ में आ गया है उसके बाद ही यह loan contract sign कर रहा है इन सबके अलवा देखिए जो key fact statement है उसके साथ हर एक key fact statement के साथ एक unique proposal लमड होगा और हर एक key fact statement का एक validity period होगा तो loan का जो terms होता है उसको accept करने के लिए तो अगर loan का tenure साथ दिन या फिर साथ दिन से जादा है तो इस case में जो key fact statement का validity period होगा वो कम से कम तीन दिन होगा तो तीन दिन का समय होगा borrower के पास वो loan agreement को जो loan का terms है उस पे सहमत होने के लिए और अगर loan का tenure साथ दिन से जाता है तो इस case में जो validity period होगा key fact statement का वो एक दिन का होगा अब देखें अगर इस validity period के दौरान जो borrower है वो उस terms पे condition पे agree हो जाता है तो उसके बाद regulated entity उन terms condition को change नहीं कर पाएगा उसको उसी terms के ऊपर borrower को loan देना होगा और अगर इस validity period के दौरान जो borrower है वो इन terms पे agree नहीं होता है तो फिर regulated entities इन terms को change कर सकता है ओके इसके बाद है की fact statement के अंदर जो annual percentage rate APR है वो किस तरीके से calculate होगा उसके बारे में भी बताया जाएगा और जो loan के tenure के दौरान जो loan का amortization schedule होगा उसके बारे में भी समझाया जाएगा कि किस तरीके से borrower को एक fixed interval के बाद कुछ amount installment के तौर पे करना होगा जिसमें principle भी होगा और interest भी होगा तो इन सब के बारे में भी के fact statement में जानकारी होगा table के form में इन सब के अलाबा अगर regulated entity किसी third party service provider के बिहाब पे borrower से कोई charge recover कर रहा है insurance charge legal charge कुछ भी तो यह APR का party होगा जो annual percentage rate है उसके पार्ट के तौर पे इसको देखा जाएगा और इसको separately disclose भी किया जाएगा इसको separately दिखाया भी जाएगा और कहीं पे भी अगर regulated entities के तौरा किसी third party के बिहाब पे borrower से किसी प्रकार का charge लिया जा रहा है तो जो भी receipt होगा उस related document होगा वो borrower को provide करना होगा हर पेमेंट के बाद एक reasonable time के अंदर में और कोई भी ऐसा fee या फिर charges जिसके बारे में key fact statement में mention नहीं है वो regulated entity borrower से charge नहीं कर सकता है पूरे loan tenure के दौरान में कभी भी बिना borrower के सहमती के इन सब के अलावा दिखे हमने क्या बात कि एक तो होता है loan agreement जिसको आपको sign करना होता है लेकिन जो loan agreement होता है उसका language काफी technical होता है और काफी यहां पर बोला जा रहा है कि की fact statement तो provide किया ही जाएगा लेकिन जो loan agreement होगा ना loan agreement के अंदर भी जो की fact statement है उसको summarized form में दिखा जाएगा तो इस चीज को भी insure करने के लिए बोला गया है तो यह हमने बात कर लिए इंस्ट्रक्शन के बारे में जो की regulated entity को मानना है अब यहां पे इस circular का जो भी प्रोविजन्स है वो credit card receiveables के उपर लागू नहीं होगा आपके credit card के उपर जो outstanding balance रहता है जो आपको pay करना होता है तो इन सब case में यह circular का जो प्रोविजन्स है वह applicable नहीं होगा applicability और commencement के बारे में अगर हम बात करें तो यहां पर regulated entities को बोला गया है कि वह जो भी necessary system है उसको establish करें ताकि जल्द से जल्द यह जो guidelines है उसको implement किया जा सके इन सब के अलावर देखें यह जो harmonized instructions है वह कब से applicable होगा तो this is very important यह कब से applicable होगा एक अक्टूबर 2024 से तो एक अक्टूबर 2024 या इसके बाद जो भी retail या फिर MSME term loan provide किया जाता है regulated entities के दौरा तो उन सभी के ऊपर यह जो provisions है वह applicable होगा या फिर एक अक्टूबर 2024 तक इस पीरिट के दौरान मतलब अभी तो आया नहीं है अभी आने वाला है तो इस पीरिट के दौरान जो भी relevant provisions है की fact statement या fact seat को लेकर के basically यहां पर जैसे कि एक guidelines है डिजिटल लेंडिंग के ऊपर इसके बाद master direction है regulatory framework for microfinance loans को लेकर के display of information by banks इसके ऊपर एक circular है तो यह सब circular में जो भी provisions है वो जो भी existing guideline है वो जैसे है वैसे ही रहेगा अगर हम बात करें legal provisions के बारे में किन act के तहत इन instructions को जारी किया गया है तो यहां पर banking regulation act 1949 reserve bank of India act 1934 और national housing bank act 1987 के तहत यह जो instructions है इसको जारी किया गया है इन सब के अलवादी के यहां पर तीन circular है एक है 2015 का और दो है 2022 का तो इन तीनो circular को रिपील कर दिया गया हटा दिया गया है लेकिन क्यूंकि अभी एक अक्टूबर 2024 से जो harmonized instructions है यह जारी होगा तो इसी लिए इस period तक एक अक्टूबर 2024 तक कैसा माना जाएगा कि यह जो रिपील सर्कूलर से या जो provisions है वह applicable होगा एक अक्टूबर 2024 के बाद से इसको repeal माना जाएगा ओके अगर हम बात करें तो जो भी commercial bank है including small finance bank local areas bank regional rural banks excluding payment bank payment bank के उपर यह जो प्रोवीजन से यह लागू नहीं होगा इसके अलावा जो भी primary urban cooperative banks है state cooperative banks है central cooperative banks है इन सब के उपर applicable होगा जो भी non banking financial companies है including housing finance companies इन सब के उपर भी applicable होगा समझ में आ गया यह वाला circular काफी जाता important के circular था आपको सबसे important चीज यह आद रखना है कि जो harmonized instructions है वह एक October 2024 से लागू होगा ओके चलिए आगे बढ़ते और दूसरे circular को देखते हैं तो यहां पर हमारे पार जो circular है यह circular 18 अप्रेल 2024 का है असम के अंदर एक नए जिले को फॉर्म किया गया है जिसके लिए RBI ने एक bank को lead bank responsibility swap है तो उसी के बारे में इस circular में बोला गया है तो यहां पर इस circular को समझने से पहले आपको यह पता होना चाहिए कि कि इस scheme के तहट बैंक को lead bank responsibility swap आ जाता है ठीक है तो सबसे पहले तो आपको यह पता होना चाहिए यह हम देख लेते हैं उसके वाद हम इस circular के उपड़ आएंगे देखे 1969 में Reserve Bank of India के द्वारा भारत के अंदर lead bank scheme को लॉंच किया गया था इसका उदेश है कि हमारे देश में जो सेमी अर्बन एडिया जो अर्थ सहरी एडिया तो वहां पर लोगों को जो banking services मिल रहा है वहां पर लोगों को जो credit facility मिल रहा है जो लोन मिल रहा है तो उन सब चीजों का इंप्रूफ करने के लिए यहां पर lead bank scheme को लॉंच किया गया था 1969 में इस scheme के तहता क्या है तो इस scheme के भारत में जितना भी डिस्ट्रिक्ट है हर एक डिस्ट्रिक्ट के अंदर एक particular commercial bank को lead bank के तौर पर चुना जाता है और वह करता क्या है तो वह उस bank के वह उस जिला के अंदर leader के तौर पर काम करता है उस district के अंदर जो दूसरा credit institution है उन सभी के द्वारा जो प्रियास किया जा करता है तो यहां पर जैसे कि माल लीजे एक डिस्ट्रिक्ट है इस डिस्ट्रिक्ट के अंदर सबसे अदा प्रांच SBI का है तो इस डिस्ट्रिक्ट के लिए State bank of India को lead bank के तौर पर चुन दिया गया और यह State bank of India अब यह उस district के अंदर जो दूसरा credit institution है उसको lead करने का काम करे अब हम आते हैं अपने सर्कुलर के उपर समझ में आ गया lead bank scheme क्या होता है इस scheme के तहरे जितना सारा भी डिस्ट्रिक्ट है भारत के अंदर हर एक डिस्ट्रिक्ट के अंदर एक पर्टिकुलर कमर्शल बैंक को lead bank के तौर पर चुना जाता है नाव देखे यहां पर क्या फैस तो आप देख सकते हैं जो newly created डिस्ट्रिक्ट है असम के अंदर उसका नाम क्या है तामुलपूर और यहां पे जो lead bank responsibility सौपा क्या है वह सौपा क्या है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया को और reporting purpose के लिए हर एक district को एक district working code अलाउट किया जाता है तो यहां पे 02 की इसको district working code भी अलाउट किया गया है इसके अलावा तामुलपूर के अलावा जो भी district है असम के अंदर उसके अंदर जो lead bank से उसमें किसी भी प्रकार का बदलाव नहीं गया गया है